ताजरगरी आगरा में एक अजब गचब तरे का गैंग पकड़ा गया है ट्रकों पर फर्जी नंबर जालकर बीचे जाने का धंदा करने वाले गैंग का स्टीएफ ने कारवाई कर परदा फाश किया है गिरोहे के दो सदेसों को गिरफतार किया गया तो वहीं इनकी निशान देही पर साथ चख बरामत हुए है सदसे से पूच्टा जारी है इस कड़ी में अभी कई और नाम सामने आने है एक होटल है पाम बुज आपको तार गर मैदान के सामने वहाँ पर पुलिस से सूचना मिली कि कुछ लोग रोड पे हंगामा कर रहे हैं मौके पर कई ठानों की फोर्स को वहाँ भेजा गया और वहाँ पर लोग रोड पर बैठे हुए थे और एक दूसरे तूतूमे में कर रहे थे पता करने पर ये मालूम चला कि राहुल गौरग और उनके परिवार जन उस होटल में किसी का बूत्रे मनाने के लिए आये थे इसमें कहां सुनी हुई और इन दोनों के बीच तूतूमे में हो रही थी बहुत मसक्तक बात पोलिस ने मामला सांथ किया और वहां से रास्ता खाली करवाया इस पूरे मामले के जाच की जा रही है अगरि मिदिक कारवाई की जाएगी सर पहले भी अभी बहुत छेत्रों खाली मोशी एक गूट करते हैं जो जो जा तो टोटल लास में चली गई है इंटर इस्टेट में उस पे कुछ प्रावलम है इन आटियों की डाटा के माधियम से यह ऐसे ट्रकों के जिनकी किस्ते डिफाल्ट हो चुकी रहती है इन तो के फिर से इन कालियों का यह रिस्टेशन करा करके उसको लोन करा लेते हैं लोन कराने के बाद से कुछ दिन बाद फिर इनी गालियों को फिर से एक बार इसी तरीके से फिर से एक पेपर नया टारा करकर उस पर लोन कराते हैं इस तरह है एक ही गाली को तीन बार चार बार कर दे रहते हैं इस तरह के कुल साथ गालियां हमने राजस्तान नंबर की पहले में टाटा की गारियों में जो टोटल लास की गारियां होती थी कंपणी में उसको एक काम करता था वहाँ इस काम कुछ सीखा उसने लेकिन अभी जब विस्तित पुछताथ उससे जब हो जाएगी और पकड़े में आ जाएगा हमारे तो हम और भी चीजों को रिकबर कर स आगरा में हुई है और सेज पे हम आगे की कारवाई करेंगे और इस तरह से और भी गानियां बरामाद होने की पुली सम्माद है